और कितनी खुशी की बात है, आज बहुत लोगों को है तो सर्दी, लेकिन आज बहुत लोगों का धुआं निकल रहा हो। मंच से वहां खड़े होकर के माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि नियोजित शिक्षकों को हम राजकीय कर्मी का भी दर्जा देने का काम करेंगे, उस काम को भी इन्होंने पूरा किया।
बिहार का पारा इन दिनों लगातार गिरता ही जा रहा है, लेकिन फिर भी इस सर्दी में कुछ लोगों का धुआं निकल रहा होगा। कहीं ना कहीं इशारा विपक्ष की ओर है, विपक्ष भारतीय जनता पार्टी की ओर है और इशारा है बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav का। patna के गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र बांटने के दौरान बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav ने विपक्ष पर जोरदार निशाना साधा और साफ कहा कि आज सर्दी कुछ ज्यादा है, लेकिन कुछ लोगों का धुआं निकल रहा होगा। वो कहते थे कि भगवान भी आ जाएं तो नियोजित शिक्षकों को नियमित नहीं कर सकते हैं, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में हमने नियोजित शिक्षकों को नियमित करके दिखाया है। क्या कह रहे हैं उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav, पहले हम आपको सुनाते हैं।
और कितनी खुशी की बात है, आज बहुत लोगों को है तो सर्दी, लेकिन आज बहुत लोगों का धुआं निकल रहा होगा। कुछ लोग कहते थे, कई नेता हैं, बड़े-बड़े नेता रहे, वो कहते थे कि नियोजित शिक्षकों के बारे में कि भगवान भी अगर आ जाएं तो इनको राजकीय कर्मी का दर्जा नहीं दिया जा सकता। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी को आप सब लोगों को धन्यवाद देना चाहिए। पिछली बार जब नियुक्ति पत्र का वितरण हो रहा था, 1,20,000 लोगों को नियुक्ति पत्र वितरण किया गया, तो इसी मंच से वहां खड़े होकर के माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि नियोजित शिक्षकों को हम राजकीय कर्मी का भी दर्जा देने का काम करेंगे, उस काम को भी इन्होंने पूरा किया।
सीधे तौर पर आज patna के गांधी मैदान समेत पूरे बिहार में लगभग बिरानवे हजार से अधिक शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटा गया और ऐसे में आज खुले मंच से बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav ने विपक्ष पर जमकर निशाना साधा और साफ कहा, विपक्ष का तो धुआं निकल गया होगा। कहीं ना कहीं इशारा भारतीय जनता पार्टी की ओर है, क्योंकि लगातार भारतीय जनता पार्टी सवाल उठाती रही है शिक्षक नियुक्ति को लेकर। शिक्षक नियुक्ति में घोटाले की बात कही जाती है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav ने जमकर निशाना साधा और खुले मंच से विपक्ष पर जमकर हमला बोला है। साफ तौर पर आज patna के गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र बांटने के दौरान जिस तरह से जो पारा है, बिहार में सर्दी का सितम लगातार जारी है, ठंड काफ़ी ज़्यादा है और ऐसे में Tejashwi Yadav ने ठंड का सहारा लेते हुए, ठंड का एग्जाम्पल लेते हुए विपक्ष पर जमकर निशाना साधा और साफ कहा कि ठंड तो आज काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन कुछ लोगों का धुआं ज़रूर निकल रहा होगा। कहीं ना कहीं विपक्ष पर Tejashwi Yadav ने खुलकर खुले मंच से जोरदार निशाना साधा है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर लें। फेसबुक पेज को भी फॉलो करना ना भूलें। patna से सहयोगी अजय के साथ विशाल भारद्वाज, NBC 24।